Hello friends, welcome in my educational youtube channel RT lectures. Friends, आज का लेक्चर है हमारा Bronchography पे। आज Bronchography पे कंप्लीट डिस्कशन करेंगे आज हम, तो स्टार्ट करते हैं Bronchography. क्या होती है Bronchography? Bronchography की डेफिनेशन क्या होती है, इसकी परिभाषा क्या होती है, सबसे पहले ये देखेंगे हम। तो it is a fluoroscopic examination of tracheobronchial tree following introduction of contrast media, in which a hollow flexible tube called a bronchoscope is inserted into the airway through the nose or mouth and provide a view of tracheobronchial tree. That mean ये कहना चाह रहा है कि इसमें Contrast Media का इंट्रोडक्शन करते हैं, किसके थ्रू? ब्रोंकोस्कोप के थ्रू, जो कि एक फ्लेक्सिबल होती है और होलो ट्यूब होती है, उसको उसको माउथ के माउथ से या फिर नोज से एयरवे के अंदर इंसर्ट किया जाता है और जो ट्रैकियोब्रोंकियल ट्री होता है उसके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के व्यूज लिए जाते हैं। तो किसी भी प्रकार के Procedure, रेडियोलॉजिकल Procedure होता है तो उसके बारे में अपन अगर डेफिनेशन लिखना चाहते हैं, उसकी परिभाषा लिखना चाहते हैं, तो उसमें सबसे पहले अपन या फ्लोरोस्कोपिक या फिर रेडियोलॉजिकल एग्जामिनेशन लिखते हैं सबसे पहले कि इट इज़ ए फ्लोरोस्कोपिक और या फिर कह सकते हैं कि रेडियोलॉजिकल एग्जामिनेशन, ये लिख सकते हैं उसके अंदर। और उसके बाद में उसमें following introduction of Contrast Media, और जिसके अंदर जिसका भी व्यू लेना चाहते हैं, जिसको भी पैथोलॉजी या पैथोफिजियोलॉजी या उसका एनाटोमी देखना चाहते हैं तो वो उसके बारे में लिख सकते हैं। तो जैसे कि इसके अंदर देख सकते हैं कि जो ये फ्लोरोस्कोपिक एग्जामिनेशन होता है, किसका होता है, जो कि ट्रैकियो ब्रोंकियल ट्री का होता है, जिसके अंदर इंट्रोडक्शन होता है Contrast Media का, और जिसमें क्या होता है कि होलो फ्लेक्सिबल ट्यूब होती है जिसको कि अपन ब्रोंकोस्कोप कह सकते हैं, जो यहाँ पर एक डायग्राम में दिखाया हुआ है ब्रोंकोस्कोप को, जिसको इंसर्ट करते हैं, किसके थ्रू करते हैं, किस किस के अंदर करते हैं इंसर्ट, एयरवे के अंदर, और किसके थ्रू करते हैं, नोज या माउथ के थ्रू, दोनों में से किसी एक के थ्रू इंसर्ट कर सकते हैं। और जो ट्रैकियो ब्रोंकियल ट्री होता है उसके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के व्यूज लिए जा सकते हैं इसके अंदर। जैसे कि आप डायग्राम में देख सकते हैं कि इसमें ये ब्रोंकोस्कोप है, यहाँ पे ये ब्रोंकोस्कोप से को यहाँ से माउथ से इंसर्ट किया हुआ है, किया जाता है। उसके बाद में ये ट्रैकिया से होते हुए यहाँ पर ये ब्रोंकस तक यहाँ पर इसको भेजा जाता है। और यहाँ पे इसके जो एंटीरियर जो पार्ट होता है वहाँ पर एक कैमरा फिट होता है और उसी के पास में एक फोर होता है, वहाँ से कॉन्ट्रास्ट को इंजेक्ट किया जाता है, जो कि इससे पूरे ब्रोंकाई ब्रोंकस के अंदर, पूरे ब्रोंकियल ट्री के अंदर वो स्प्रेड हो जाता है। उसके बाद में इसके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के व्यूज लिए जाते हैं। यहाँ दिखा देखिए, ये लेफ्ट, ये, ये राइट लंग हो गया, ये लेफ्ट लंग हो गया, और यहाँ पर ये ब्रोंकस हो गई, ये विंड पाइप से होते हुए इसको इंसर्ट किया जाता है। But nowadays it is become obsolete and replaced by H R T. मतलब ये है कि ये आजकल इसका मतलब ऑब्सोलेट या अप्रचलित हो गई है ये जो ये Procedure है रेडियोग्राफी के, और इसको एच आर सी टी के द्वारा रिप्लेस कर दिया गया। मतलब आजकल इसको प्रेफर नहीं करते, बल्कि एच आर सी टी ही प्रेफर करते हैं। उसके बाद में बात करते हैं हम इसके इंडिकेशंस की, मतलब कौन-कौन से इसके इंडिकेशंस होते हैं इस Procedure के।
तो इंडिकेशंस में फर्स्ट इसका हो जाएगा to demonstrate the site and extent of the bronchial obstruction and remove it. मतलब ब्रोंकियल ऑब्स्ट्रक्शन हो उसको क्या नाम है डिमॉन्स्ट्रेट या ब्रोंकियल ऑब्स्ट्रक्शन की साइट को डिमॉन्स्ट्रेट या फिर वहाँ कहाँ तक फैला है उसको डिमॉन्स्ट्रेट करने के लिए उसका इसका यूज करते हैं। ये मतलब ये ऑब्स्ट्रक्शन कौन कहाँ पे है और वो कहाँ तक फैला हुआ है इस चीज़ को और उसको हटाना है, तो इन सभी को देखने के लिए और डिमॉन्स्ट्रेट करने के लिए इस Procedure को परफॉर्म करते हैं। उसके बाद है ब्रोंकिएक्टेसिस की कंडीशन, जिसके अंदर क्या होता जाता है कि इरिवर्सिबल और एबनॉर्मल इनलार्जमेंट हो या फिर कह सकते हैं उसको डायलेशन कह सकता हूँ मैं, वो ब्रोंकाई का ये कंडीशन हो जाती है, मतलब ब्रोंकाई में इरिवर्सिबल और एबनॉर्मल इनलार्जमेंट हो जाता है। उसके बाद में बात करते हैं हम इसके थर्ड पॉइंट की, तो इसमें हिमोप्टेसिस की कंडीशन हो, मतलब अगर कप के साथ में कफिंग हो रही है पेशेंट को तो उसमें उसके साथ में है ब्लीडिंग, ब्लड आ रहा है कप के साथ में, तो उसको बोल सकते हैं अपन हिमोप्टेसिस की, उस कंडीशन में भी ये परफॉर्म किया जाता है। उसके बाद में नेक्स्ट है ब्रोंकाइटिस की कंडीशन हो, मतलब ब्रोंकाई के अंदर इन्फेक्शन या मतलब स्वेलिंग की कंडीशन हो जाए तो उसको उस परिस्थिति में भी अब इस कंडीशन में भी अपन इसको परफॉर्म करते हैं। उसके बाद क्रॉनिक निमोनिया की कंडीशन हो, मतलब बहुत अधिक हो गया हो निमोनिया, उस कंडीशन में भी इसको बहुत लॉन्ग टाइम से निमोनिया हो रहा है जिस पेशेंट को, तो उसके लिए भी अपन इसको परफॉर्म करके देख सकते हैं। उसके बाद इंडिकेट करते हैं इसके अंदर, और ये है अस्थमा, अस्थमा को भी इंडिकेट कर सकते हैं इसके अंदर अपन। और एम्फाइसीमा की कंडीशन हो, ट्यूमर्स हो जिसको अपन कैन लंग का कैंसर भी कह सकते हैं, या फिर कोई स्टेंट या स्मार्ट ट्यूब को एयरवे के अंदर, एयरवे को बनाए, एयरवे को ओपन रखने के लिए अपन उसको उसके अंदर स्टेंट या ट्यूब को प्लेसमेंट करना हो तो तब भी इस Procedure को परफॉर्म करते हैं। या फिर बायोप्सी हो लंग की टिश्यू की, मतलब बायोप्सी की कंडीशन हो उस लंग लंग की, तो उसमें भी इसको परफॉर्म कर सकते हैं। या फिर कह सकते हैं कि treat a lung lung problem such as bleeding और एक कोलैप्स्ड लंग, मतलब ब्लीडिंग हो रही है कफ से या तो लंग से, या फिर कोलैप्स्ड हो गई हो लंग, तो उस कंडीशन को भी ट्रीट करने के लिए इसको किया जाता है। उसके बाद में अपन बात करते हैं इसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस की, मतलब कौन-कौन से इसके कॉन्ट्राइंडिकेट करते हैं इस Procedure को, कौन-कौन से इसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस हैं। फर्स्ट है इसके जैसे एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन की कंडीशन हो तो उस समय अपन इसको Procedure को नहीं कर सकते। सेकंड है इसका पुअर रेस्पिरेटरी रिजर्व की कंडीशन हो तो उसमें भी परफॉर्म नहीं करते। Contrast Media से एलर्जी हो, मैसी हेमोप्टेसिस हो, ये सभी चारों कंडीशंस है जिसके अंदर अपन इस Procedure को परफॉर्म नहीं कर सकते। इसमें अपन एक और जोड़ सकते हैं कि जैसे कि कॉन्ट्रा पेशेंट को जैसे प्रेगनेंसी की सस्पेक्टेड प्रेगनेंसी हो पेशेंट को, तो ये फिफ्थ पॉइंट अपन इसमें ये भी जोड़ सकते हैं, जैसे सस्पेक्टेड प्रेगनेंसी।
सस्पेक्ट हो पेशेंट प्रेगनेंसी से। उसके बाद में बात करते हैं अपन इसके Contrast Media की। तो Contrast Media कौन सा यूज़ करते हैं इसके अंदर अपन? तो Contrast Media इसके अंदर वो ही आयोएक्सोल होता है जो कि लो, लो, लो स्मॉलर Contrast Media होता है, नॉन आयनिक आयोडीनेटेड Contrast Media होता है, या फिर आयोट्रोलन। ये दो प्रकार के Contrast Media इसके अंदर यूज़ किया जाता है, आयोट्रोलन 300 या आयोएक्सोल, दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं। आयोट्रोलन एक डाइमर एजेंट होता है 300 और ओमने ये आयोएक्सोल ओमनीओपेक मोनोमर एजेंट होता है। इसकी 2 से 3 एम एल इसकी डोज ली जाती है पर सेगमेंट के लिए। अगर मैक्सिमम एक पेशेंट की बात करूँ तो पर पेशेंट में इसकी 25 एम एल क्वान्टिटी होती है पर पेशेंट के अंदर, और एक सेगमेंट की बात करूँ तो 2 से 3 एम एल पर सेगमेंट होता है इसके डोज। उसके बाद में बात करते हैं इसके अपन कौन कौन से इक्विपमेंट इस Procedure के दौरान चाहिए होते हैं। तो सबसे पहले है एक अपन को चाहिए कि फ्लोरोस्कोपी यूनिट तो होनी चाहिए, उसके साथ में आई I T V system, उसके बाद स्पॉट फिल्म होनी चाहिए, उस स्पॉट फिल्म डिवाइस होनी चाहिए, रेडियोग्राफिक कैसेट से सिरिंज और ब्रोंकोस्कोप जैसा कि यहाँ पे डायग्राम में शो किया हुआ है, and anaesthetic spray and guide wire. ये सभी जो इक्विपमेंट्स होंगे इस Procedure के दौरान रिक्वायरमेंट होती है इन सभी की। उसके बाद बात करते हैं अपन पेशेंट के prepration की, मतलब क्या प्रिपरे-, प्रि-, prepration की जाती है इस Procedure से पूर्व में पेशेंट की, पेशेंट को क्या प्रिपेयर, प्रिपेयर करना चाहिए। तो सबसे पहले है कि एन बी एम होना चाहिए, nothing by mouth after midnight on the night prior to the exam. मतलब ये है कि एग्जाम से पहले की जो नाइट होती है उसके अंदर मध्य रात्रि के बाद में पेशेंट को कुछ भी नहीं लेना चाहिए खाने पीने में। उसके बाद में पेशेंट को ना एन बी एम के बाद में पेशेंट को चेस्ट फिजियोथेरेपी दी जाती है। चेस्ट फिजियोथेरेपी में कुछ प्रीमेडिकेशंस होते हैं जैसे कि point, point six M G atropine plus ten M G morphine, जो कि उसको सीडेट किया जा सकता है, किया जाता है पेशेंट को इस प्रीमेडिकेशन से। तो ये क्या है, सीडेटिव्स हैं ये दोनों के दोनों ही। उसके बाद में बात करते हैं अपन इसके नेक्स्ट पॉइंट है इसका Procedure की। तो क्या इस Procedure, इसको Procedure को कैसे परफॉर्म किया जाता है। तो सबसे पहले क्या करते हैं कि पेशेंट को कहा जाता है कि वो अपने क्लॉथ को रिमूव करे और एक हॉस्पिटल गाउन पहना दिया जाता है पेशेंट को, और उसको एक सुपाइन पोजीशन पे फ्लोरोस्कोपिक टेबल के ऊपर लेटा दिया जाता है। मतलब क्लॉथ को रिमूव करके उसको एक हॉस्पिटल गाउन दिया जाता है और उसको सुपाइन पोजीशन के अंदर एक फ्लोरोस्कोपिक टेबल के ऊपर लिटा दिया जाता है। और उसके पेशेंट के अंदर उसके बाद में पेशेंट में आईवी लाइन को इंसर्ट किया जाता है हैंड के अंदर, ताकि अपन कोई भी इमरजेंसी मेडिकेशन हो तो वहाँ से अपन आईवी दे सकते हैं। उसके बाद में क्या करते हैं कि जो एनेस्थेटिक स्प्रे होता है ना, उसको अपने गले के अंदर उसको स्प्रे किया जाता है। जो गले का जो बोर होता है उसके अंदर, थ्रोट के अंदर इसको स्प्रेड किया जाता है। उसके बाद में अपन क्या करते हैं, ब्रोंकोस्कोप होता है उसको लुब्रिकेट करते हैं जेली से, ये जिसको कि अपन लिक्विड पैराफिन कह सकते हैं। और उसको उसके बाद में ट्रैकिया के अंदर या माउथ या नोज़ के थ्रू उसको इंसर्ट कर देते हैं। या तो नोज़ से कर सकते हैं या फिर माउथ के माउथ से करते हैं। उसके बाद में क्या करते हैं कि जो कॉन्ट्रास्ट डाई होती है उसको इंसर्ट किया जाता है ब्रोंकोस्कोप के थ्रू ही, वो जो कि ब्रोंकोस्कोप एक नैरो फ्लेक्सिबल लाइटेड ट्यूब होती है। और इसके लंग्स के अंदर लंग्स के अंदर जो ब्रोंको क्या कहते फ्लोरोस्कोपिक गाइडेंस के थ्रू इसको इंसर्ट करते हैं ब्रोंकोस्कोप को। और इमीडिएटली इसके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के व्यूज लिए जाते हैं यहाँ पे रेडियोलॉजिस्ट के सुपरविजन के अंदर रेडियोग्राफर के द्वारा। तो इस प्रकार इस Procedure को परफॉर्म किया जाता है। उसके बाद में बात करते हैं इसके Filming की, कौन कौन सी फिल्म ली जाती है इस Procedure के दौरान। एक तो होता है प्रीलिमिनरी फिल्म, मतलब जो कि Contrast इंट्रोडक्शन से पूर्व ही जो फिल्म ली जाती है उसको कहते हैं अपने प्रीलिमिनरी फिल्म। तो वो होती है chest PA and chest lateral, दोनों व्यू लिए जाते हैं उसके। उसके बाद में है स्पॉट फिल्म। स्पॉट फिल्म मतलब जो Contrast इंट्रोड्यूस कर दिया अपन ने तो उसके बाद में कौन कौन से व्यूज लिए जाते हैं। तो after contrast and before contrast, before contrast बोले तो प्रीलिमिनरी फिल्म और After Contrast बोले तो स्पॉट फिल्म से। तो स्पॉट में स्पॉट फिल्म हो जाएगी चेस्ट पीए और chest lateral and chest oblique, ये तीनों व्यूज ली जाती हैं। अब यहाँ पर एक नोट है, यहाँ पे ये है कि जब as contrast LOCM is less viscous and hence satisfactory coating is more difficult, so time is critical such that any delay will result in inadequate coating. मतलब ये कहना ये चाह रहा है कि जब अपन यहाँ पे क्या होता है एलोसियम Contrast लेते हैं जो कि बहुत कम विस्कस, कम श्यानता वाला होता है, तो इसलिए उसकी जो सेटिस्फैक्ट्री कोटिंग होती है ना बहुत ही डिफ़िकल्ट होती है। इसलिए उसके अंदर बहुत कम टाइम होता है कि वो पूरी तरह से अच्छे से उसको मतलब कोट कोट कर पाए, अंदर से जो भी ब्रोंकाई थी उसको कोटिंग कर अच्छी तरह से कोट कर पाए। उससे पहले ही अपन को मतलब ये बहुत विस्कस कम होता है, लेस विस्कस होता है, इसलिए अच्छे से कोटिंग नहीं कर पाता है, कम टाइम तक ही कोटिंग कर पाता है। तो इसलिए जितना जल्दी हो सके एडिक्वेट, मतलब इतना जल्दी हो सके उसकी रेडियोग्राफ लेना चाहिए, कोई डिले नहीं होना चाहिए उसके अंदर, क्योंकि उसके बाद में क्या होता है कि इनएडिक्वेट कोटिंग हो जाती है उसकी। तो ये इसका नोट हो गया। उसके बाद में कौन कौन से After Care क्या किया जाता है, मतलब Procedure के बाद में, Procedure के बाद में जस्ट उसके बाद में चेस्ट फिजियोथेरेपी दी जाती है पेशेंट को, और वाइटल साइंस को मेजर किया जाता है पेशेंट को, और एक चेस्ट एक चेस्ट एक्सरे में भी performed twenty four to twenty forty eight hours after the procedure to assess the remove of contrast dye from airway. मतलब एयरवे से अगर Contrast डाई निकली है या नहीं निकली, इसको इंश्योर करने के लिए मतलब उसके बाद में चौबीस से अड़तालीस घंटे के अंदर एक चेस्ट एक्सरे को लिया, चेस्ट एक्सरे लिया जाता है और ये देखा जाता है कि कहीं डाई तो अंदर तो नहीं है, क्योंकि इसको पेशेंट को उसके बाद में ये भी बोला जाता है कि चेस्ट फिजियोथेरेपी देने के बाद में, ताकि चेस्ट फिजियोथेरेपी इसीलिए दी जाती है ताकि उसका Contrast Media हो मुंह के थ्रू बाहर निकल जाए। और उसको क्या दिया जाता है कि एक्सपेक्टोरेंट दिए जाते हैं उसके बाद में, जैसे एम्ब्रोक्सल ब्रोमाइड होते हैं, ये दिए जाते हैं ताकि जो उसका जो Contrast Media उसके कफ के थ्रू वापस मुंह मुंह से होते हुए बाहर आ जाए।
तो उसके लंग्स के अंदर कोई कॉन्ट्रास्ट नहीं बचे। तो इसको इंश्योर करने के लिए उसके बाद में इसके चेस्ट एक्सरे लिया जाता है। और पेशेंट को कुछ भी खाने से मना किया जाता है जब तक कि उसके जो थ्रोट था, गले के अंदर जो उसके सेंसेशन रिटर्न नहीं हो जाते तब तक उसको खाने के लिए मना किया जाता है। बिकॉज़ अगर उसको खाने या पीने के लिए कहा जाएगा तो वो खाए या पिएगा तो जो सेंसेशन है उसका ग्लोटिस सेंस नहीं कर पाएगा, तो उसका जो भोजन खाएगा वो उसकी एयरवे के अंदर इंसर्ट हो सकता है, जा सकता है। तो इस कंडीशन से बचने के लिए पेशेंट को कम से कम 12 से 24 घंटे के लिए उसको कुछ भी खाने को उन लिए मना किया जाता है जब तक कि उसके सेंसेशन रिटर्न नहीं हो जाए। उसके बाद में बात ये प्रोसीजर कंप्लीट हुआ। तो दोस्तों फ्रेंड्स, मैं आपसे ये यही कहना चाहूँगा कि मेरे चैनल को लाइक कीजिए, share कीजिए और subscribe कीजिए एंड bell icon को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियोज़ की notification आप तक पहुँच सके।